हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? होपफुली सब अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, है ना। तो चलिए देखिए, आज हम class twelve के एलिमेंट बुक में से चैप्टर नंबर ग्यारह जो कि डिफरेंशियल इक्वेशन का चैप्टर है, उसकी फोर्थ एक्सरसाइज का नाइन्थ क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें टोटल लगभग छः या सात पार्ट्स हैं, तो काफ़ी टाइम इसमें लग सकता है, तो इसलिए आज के इस वीडियो में ये एक ही क्वेश्चन हो पाएगा। तो होपफुली आपको अब तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी अच्छे तरीके से समझ आए होंगे। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में अपने प्रॉब्लम्स को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए नाइन्थ क्वेश्चन की शुरुआत कर देते हैं। ओके, देखिए नाइन्थ का फर्स्ट पार्ट क्या है, find the particular solution of the differential equation. Differential equation कुछ ऐसी गिवन है और हमें यहाँ पर x और y की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है ताकि c की वैल्यू फाइंड आउट कर सकें। तो चलिए लेकर चलते हैं। देखिए आंसर, इसमें सबसे पहले अब d y by d x को फ्री करना पड़ेगा, तो उसके लिए क्या करें, यहाँ पर log को शिफ्ट करते हैं, है ना। सो log उधर जाएगा तो e की पावर में बन जाएगी three x plus four y. अब इनको थोड़ा सा d x is equal to, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं three x multiply e raise to power four y, है ना। अब सेपरेशन का काम कर लेते हैं, e raise to power four y इधर आकर डिवाइड करेगा d y and e raise to power three x d x. Integrating का काम स्टार्ट कर लें, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। चलिए ये बार बार करना ही है हमें, तो क्यों ना हम ऑलरेडी इसको कॉपी कर लें। सो देखिए integration का साइन, इसको ऊपर ले आए, e raise to power minus four y d y integration e raise to power three x d x, है ना। अब integration करें तो क्या हो जाएगा, एक्सपोनेंशियल का सेम, फिर माइनस फोर वाई का derivative minus four, e raise to power three x, three x का डेरिवेटिव थ्री प्लस सी, है ना। तो ये तो क्या है हमारा जनरल सॉल्यूशन है, लेकिन अब हमें इसमें x और y की वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है। इसको वन बोल देते हैं, इन वन। सो क्या है x y की, जीरो जीरोज हैं, अच्छा है। तो देखिए So e raise to power zero divided by minus four is equal to e raise to power zero divided by three plus c. So basically क्या बच रहा है, minus one by four is equal to one by three plus c, है ना। तो सी की वैल्यू यहाँ से कितनी आ रही है, शिफ्ट करें तो, सो, इसको वन बाई थ्री को लेफ्ट में शिफ्ट करें तो minus one by three, twelve L C M minus three और minus four, minus seven by twelve, ये कुछ बन रहा है, है ना। तो इस सी की वैल्यू को वापस से अब हम हमारे फर्स्ट इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर दें। Therefore required particular solution from one is क्या हो जाएगा, minus e raise to power minus four y divided by four, okay, is equal to e raise to power three x divided by three and c की value minus seven by twelve. तो ये आ गया हमारा पर्टिकुलर सॉल्यूशन। क्लियर। आप यहाँ पर थ्रू आउट ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, ताकि इनका जो डिनोमिनेटर्स हैं वो डिनोमिनेटर्स क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए। ओके, तो चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट अच्छा अलग है। Find the particular solution of e raise to power d y by d x is equal to x plus one and given that x की वैल्यू जीरो और वाई की वैल्यू थ्री हमें यहाँ पर सब्सटीट्यूट करनी है। ओके, सो चलिए देखते हैं क्या किया जा सकता है इसमें। हमें गिवन तो है e raise to power d y by d x is equal to x plus one, है ना। अब एक तरफ से एक्सपोनेंशियल अगर हम हटाते हैं तो दूसरी तरफ क्या लग जाता है, लॉग लग जाता है। जैसे लास्ट क्वेश्चन में हमने एक तरफ से लॉग हटाया था तो दूसरी तरफ एक्सपोनेंशियल बन गया था, तो उसी तरीके से तो अब यहाँ पे सेपरेशन कर लें, d y and log of x plus one d x, right. Integrating का काम स्टार्ट कर लें। चलिए देखिए, सो ये integrating d y integrating log of x plus one and d x, लेकिन लॉग का integration तो हमें डायरेक्टली पता ही नहीं, तो हम क्या करें इसमें मल्टीप्लाई वन कर लेते हैं आईलेट से इसको, यानी कि बाई पार्ट से हम करने वाले हैं आईलेट की हेल्प लेकर। सो वाई का इंटी यहाँ तो वन का integration क्या हो जाएगा वाई, यहाँ फर्स्ट सेम, फिर सेकंड का integration, सेकंड वन है, वन का integration एक्स, फिर माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव लॉग का one upon one plus x, और फिर वन का integration x and d x. So हल्की फुल्की अब एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। ये x जो है स्टार्टिंग में लिख लेते हैं, प्लस सी तो रह ही गया था। तो देखिए हमने ऐसा किया, फ़िलहाल ऐसी सिचुएशन थी x plus one, तो हम प्लस वन और माइनस वन कर लें डी एक्स, और ये करेंगे कि x plus one के साथ जो है हमारे डिनोमिनेटर को अलग सेपरेट कर देंगे और माइनस वन के साथ हमारे डिनोमिनेटर को अलग सेपरेट कर दिया। ठीक है, यहाँ तो कट के हमारे पास क्या बच रहा है, वन, वन का integration करना है, तो फिलहाल तो ये पोर्शन सेम चलता आ रहा है। वन का integration x, फिर माइनस और ये माइनस दोनों प्लस हो जाएंगे। वन अपॉन लीनियर है, वन अपॉन लीनियर का क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ लीनियर हो जाएगा, एक्स प्लस वन, ठीक है, एंड प्लस सी चल ही रहा है। तो अब x और y की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दे, x की वैल्यू जीरो रखनी थी, y की वैल्यू थ्री रखनी थी इन वन में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, y की जगह थ्री सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, x zero है तो zero multiply zero plus one, वैसे ये तो ज़ीरो ही बनेगा, plus log of zero plus one, c की वैल्यू तो ज़ीरो आती नज़र आ रही है, सॉरी थ्री। देखो ये तो पूरा पोर्शन ज़ीरो, फिर माइनस ये भी ज़ीरो, फिर लॉग ऑफ वन बचा, लॉग ऑफ वन भी ज़ीरो होता है, प्लस सी, तो यानी कि सी की वैल्यू कितनी आ रही है, सी की वैल्यू थ्री के इक्वल आ रही है। सो, हमारे रिक्वायर्ड पर्टिकुलर सॉल्यूशन क्या बन जाएगा, therefore required particular solution from one is क्या हो जाएगा, y is equal to, चलिए एक काम और कर सकते हैं हम यहाँ पर, क्या देखिए log of x plus one आपको दो बार नज़र आ रहा है, आप चाहें तो इसको कॉमन ले सकते हैं और c की जगह c की वैल्यू रख दी, ऐसे भी छोड़ सकते हैं, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए इन दोनों में मैंने क्या किया, log of x plus one common ले लिया, तो नई ब्रैकेट में क्या बचा, x plus one बच गया, ये माइनस का x और प्लस का three as it is. Clear. तो ये था हमारा सेकंड पार्ट। चलिए नेक्स्ट थर्ड पार्ट करते हैं। क्या है, find the particular solution of this differential equation given that y और x की वैल्यू हमें जीरो लेकर चलनी है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या सिचुएशन बन सकती है। डायरेक्टली यहाँ पर सेपरेशन ही कर लेते हैं। देखिए ये जो पूरा पोर्शन है ये as it is as a multiply divide की तरह हम शिफ्ट कर लेते हैं इधर, two e raise to power minus y minus one and x plus one दूसरी तरफ शिफ्ट हो जाएगा डी एक्स, राइट। सो काम ये करते हैं कि यहाँ पर e raise to power minus y को one upon e raise to power y लिख लेते हैं और उसका ले लेंगे हम फिर एल सी एम।
इसको हमने लिख लिया ऐसे ही, माइनस वन है ही, d y one upon x plus one d x, integrating both side कर लें, साथ साथ हम हल्के फुल्के एडजस्टमेंट भी कर लेंगे। तो हमने ये किया कि जो एल सी एम आया था e raise to power y वो ऊपर शिफ्ट कर दिया, और यहाँ क्या बचा two minus e raise to power y बच गया, है ना। और डी वाई ठीक लग रहा है, integrating one plus x d x, right. तो अब आप नोटिस करेंगे, देखिए इसका डेरिवेटिव ऊपर है एक्सेप्ट ये माइनस के, तो ऐसा कर सकते हैं एक माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया आपने, ठीक है। सो माइनस तो एज it is, यहाँ क्या आ गया log of two minus e raise to power y is equal to log of x plus c one and plus c रहने दें, है ना। अब सी की वैल्यू को फाइंड आउट करें। वैसे आप यहाँ पर लॉग सी लें तो हो सकता है उससे आंसर पर लिटिल बिट डिफरेंस आ जाए, ठीक है। फ़िलहाल हम सी ही लेके चलते हैं, देखते हैं क्या सिचुएशन बन रही है। हमें x और y के दोनों की वैल्यू जीरोज़ रखनी है, put x is equal to zero, y is equal to zeros in one. So ये बन गया minus log of two minus e raise to power zero is equal to log of zero plus one plus c, है ना। सो माइनस यहाँ क्या बच गया टू माइनस वन, क्योंकि e raise to power zero तो क्या होता है, e raise to power zero one होता है। और यहाँ क्या बचा लॉग ऑफ वन, ये तो जीरो बन रहा है देखिए, क्योंकि ये क्या आ गया लॉग वन, और लॉग वन क्या होता है जीरो, और लॉग वन यहाँ भी जीरो है, तो सी की वैल्यू बेसिकली हमारे पास क्या आ रही है, जीरो ही आ रही है। तो वैसे ठीक ही रहा कि हमारे पास सी की वैल्यू यहाँ पर, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। हो सकता है कि यहाँ पर हम लॉग लेकर चले तो कोई डिफरेंट आंसर हमें देखने को मिल सकता है। क्लियर? तो देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। Required, therefore required particular solution from one is, so क्या आ गया, ये आ गया minus log of two minus e raise to power y is equal to log of x plus one है ना। या तो हम ये कर सकते हैं कि दोनों तरफ लॉग अब ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन ये माइनस हमें पावर में शिफ्ट करना पड़ेगा पहले। Log of two minus e raise to power y की power minus one log of x plus one. So दोनों तरफ लॉग ख़त्म करें तो ये हमारे पास क्या बच रहा है, two minus e raise to power y whole power minus one and x plus one. So इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, one upon two minus e raise to power y is equal to x plus one. अब इसको उधर शिफ्ट कर दें तो इधर वन बच जाएगा और ये x plus one multiply two minus e raise to power y. Clear? So little bit answer के रिप्रेजेंटेशन में डिफरेंस आ सकता है भाई, वो आपको थोड़ा बहुत देखना पड़ेगा कि कैसे एडजस्टमेंट की जा सकती है, वरना हम यहाँ जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत आपको मार्क्स में नहीं आने वाली है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ पार्ट क्या है, डेरिवेटिव डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखा है, एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू हमें वन सब्सटीट्यूट करनी है। तो देखिए सेपरेशन का काम कर ही लेते हैं, वाई स्क्वायर है अकेला, उसको हम इस तरफ शिफ्ट कर लेते हैं। चाहें तो फोर को लेकर आ सकते हैं साथ में, कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं, हम नहीं लेके आ रहे, इसको एज it is रहने दे रहे हैं। डी एक्स इधर आ गया, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड का काम कर लेते हैं। तो सिचुएशन बन गई कुछ ऐसी, d y minus four x d x. So यहाँ integration क्या हो जाएगा, साइन चेंज, नीचे एक पावर कम है ना, माइनस फोर एक्स का x square by two plus c. Okay, so इसमें अब हमें क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है। Put x is equal to zero, y is equal to one in one, तो ये हमारे पास क्या आ रहा है, minus one upon one is equal to minus two into zero raise to power two plus c. So c की वैल्यू देखिए कितनी आ रही है, माइनस वन के इक्वल आ रही है, राइट। तो therefore required particular solution from one is क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus one by y is equal to minus two x square और सी की वैल्यू माइनस वन। वाई को आप दूसरी तरफ शिफ्ट करना चाहे तो दूसरी तरफ शिफ्ट कर सकते हैं। वैसे थ्रू आउट सब में एक माइनस नज़र आ रहा है तो माइनस ख़त्म ही कर देते हैं सब में से ही, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पर्टिकुलर सॉल्यूशन। वैसे नॉर्मली Y को हम मेन मानते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल, तो y को रेसिप्रोकल करके हम ऊपर ले आए, बाकी चीज़ें नीचे आ गई। वैसे इसको मल्टीपल में भी शो कर सकते हैं, पर डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन होती है, ऐसे कोई चक्कर नहीं है। आप इतना करके आएंगे तो भी ठीक है। ओके, ये मैंने इस तरफ शिफ्ट कर लिया। क्लियर, सारा रिप्रेजेंटेशन का खेल है। चलिए नेक्स्ट फिफ्थ क्या है। ओके, काफ़ी लंबी सिचुएशन है। इस तरह का क्वेश्चन I think हम पहले कर चुके हैं, कहाँ किया है ध्यान नहीं आ रहा। चलिए देखते हैं। वैसे साफ साफ यहाँ पे नज़र आ रहा है कि ये पार्शियल फ्रैक्शन से करने वाली सिचुएशन बनती नज़र आ रही है, तो देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है कि dy को इधर लेकर रखें। वैसे dy का तो कोई पोर्शन ही नहीं है, सारा का सारा मैटर जो है वो x का ही है। So two x square plus x और यहाँ बच गया x cube plus x square plus x plus one and d x. ठीक है, सो dy देखिए नीचे फैक्टराइज करते हैं, नीचे का डेरिवेटिव भी ऊपर बनाना मुश्किल हो जाएगा काफ़ी, ठीक है, और फिर भी हमें नीचे की एडजस्टमेंट तो करनी पड़ेगी। तो ऐसा करते हैं, देखिए फर्स्ट टू टर्म में एक्स स्क्वायर कॉमन लिया, क्या बचा, एक्स प्लस वन बच गया। ठीक है, लास्ट टू टर्म में वन कॉमन ले लेते हैं, क्या बचेगा, x plus one. So basically हमारी सिचुएशन कुछ ऐसे से बन गई कि x plus one हमने कॉमन ले लिया तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन दूसरे ब्रैकेट में बच गया। अब इसकी रिप्रेजेंटेशन चेंज करनी है, तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड स्टार्ट करें या पहले इसको लिखने का तरीका चेंज कर लेते हैं, उसके बाद integration कर लेंगे, है ना, या सो कर ही देते हैं। चलिए क्या हो जाएगा, d by two x square plus x divided by x plus one and x square plus one d x, ये क्या बन गया y। So two x square और इसको हम बोल देते हैं कुछ आई, इस आई को लेकर चलते हैं, देखिए ठीक है, इस आई को लिखने का तरीका चेंज करते हैं या रहने दीजिए, एज it is ही लिख देते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी I think. वैसे एक्स्ट्रा पेज की ज़रूरत पड़ सकती है क्योंकि पार्शियल जो है वो काफ़ी लंबी प्रोसेस हो जाती है। लेट कर रहे हैं two x square plus x divided by x plus one and x square plus one को हमने देखिए डिनोमिनेटर में लीनियर है और यहाँ डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक, लीनियर है तो ऊपर कांस्टेंट, नीचे क्वाड्रेटिक है तो ऊपर linear, b x plus c. L C M ले ले, लेफ्ट हैंड साइड सेम, ये देखिए x plus one x square plus one is equal to क्या बन जाएगा, एल सी एम आ गया x plus one x square plus two, तो ए से मल्टीप्लाई करें तो a x square plus two a, x को इससे किया तो b x square plus c x plus b x plus c, denominator दोनों के कैंसिल। कंपेयरिंग का काम कर लेते हैं, कंपेयरिंग बोथ साइड्स। सो क्या मिलने वाला, देखिए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कंपेयर करें तो ए प्लस बी, यहाँ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट लेफ्ट हैंड साइड में टू है, इसको इक्वेशन वन बोल देते हैं। एक्स के कोफिशिएंट्स को कंपेयर करें तो सी प्लस बी और लेफ्ट साइड में कंपेयर करें तो वन, इसको टू बोल देते हैं। एक कांस्टेंट टर्म को कंपेयर करें तो टू ए प्लस सी और लेफ्ट में कांस्टेंट को कंपेयर करें तो ज़ीरो। ऐसा ही है, हाँ ठीक लग रहा है। तो अब हम यहाँ से ऐसा करते हैं कि c के वैल्यू निकाल लेते हैं माइनस का टू ए, और वो c की वैल्यू वन में टू में रख देते हैं। Put c is equal to minus two a in two, so ये क्या बन जाएगा minus two a plus b is equal to one, इसको बोलते हैं थ्री, और ए सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, subtract one from two, so two हमारी कुछ ऐसी है और वन है a plus b is equal to two, subtract कर रहे हैं तो साइन चेंज करने पड़ेंगे, ये कैंसिल, माइनस का three a is equal to minus one, so a की वैल्यू कितनी आ रही है वन बाय थ्री के इक्वल आ रही है, है ना। ओके, तो चलिए आगे करते हैं। अरे ये क्या एक गलती नज़र आई भाई, कहाँ गलती होगी। देखिए ये actually x square plus one था, एक्स स्क्वायर प्लस टू लिख दिया मैंने, और इस टू की वजह से अब क्या क्या इफेक्ट पड़ेगा, एक्चुअली सिर्फ यही इफेक्ट पड़ना था, तो यानी कि कांस्टेंट टर्म में, कांस्टेंट में ये आएगा, ये माइनस ए आएगा, ये माइनस ए है, ये माइनस ए है, that means कि यहाँ पर टू, सो ये बना वन बाई टू। सो कह रहे ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है। ए की वैल्यू को अब मैं रख देता हूँ सी से, देयरफॉर सी किसके इक्वल हो जाएगा माइनस ए, ए का अपोजिट साइन के, तो यानी ये बन गया माइनस वन बाई टू, और ए की वैल्यू से हम निकाल लेते हैं बी की value, put a is equal to one by two in one, so ये बन जाएगा one by two plus b is equal to two, so b की वैल्यू कितनी आ रही है three by two. So a b c तीनों की वैल्यू आ गई है। तो हमारा वन इक्वेशन जो है, देखिए इसको हम ऐसा लिख सकते थे, और यहाँ पर अब हम वन की हेल्प से इसको लिखने का तरीका चेंज कर देते हैं। Therefore from one y किसके इक्वल हो जाएगा, देखिए a upon x plus one करना है। सो ए क्या है वन बाय टू और अपॉन में क्या है एक्स प्लस वन, फिर plus b x plus c था तो b x plus c, c की value minus one by two है एंड डिनोमिनेटर में था x square plus one and d x. अब इसका integration करना बाकी है, सो, हल्की सी एडजस्टमेंट कर लेते हैं। देखिए वन बाई टू तो हमने ले लिया कॉमन, क्या बचा थ्री एक्स माइनस वन और यहाँ पर x square plus one. So ऐसा करते हैं ये थ्री भी कॉमन ले लेते हैं, एक पेज इंक्लूड करना है एक्स्ट्रा, ठीक है। देखिए x plus one plus three भी मैंने कॉमन ले लिया तो यहाँ बन गया x minus one by three और नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन है। बेसिकली मैं नीचे का डेरिवेटिव ऊपर बनाना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं हल्की सी अब एडजस्टमेंट कर रहा हूँ। देखिए मैंने इस x के साथ ये डिनोमिनेटर अलग कर लिया x square minus plus one को एंड माइनस वन बाई थ्री के साथ मैंने इसको अलग कर लिया, माइनस वन बाई थ्री के साथ मैंने इसको अलग कर लिया, ठीक है। इस वाले पोर्शन में मुझे एक दो की ज़रूरत है, मैंने दो से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया। ओके, सो ये मेरे पास अब I think सब कुछ एडजस्ट हो गया है, या तीन से तीन कैंसिल हो सकता है। ये देखिए फर्स्ट का integration क्या जाएगा, वन बाई टू तो सेम है, ये लॉग में चला जाएगा, log of x plus one है ना। Then three by four same है, ये लॉग में चला जाएगा, log of x square plus one minus one by two चल ही रहा है और ये बन जाएगा I think tan inverse में, टेन इनवर्स एक्स में, है ना, और प्लस सी हमारे साथ चल ही रहा है। क्लियर। तो अब हमें x और y की जो वैल्यूज़ दी गई हैं उन x और y की वैल्यूज़ को भी रखना है। x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू वन बोला गया है, सो इसको वन बोल देते हैं। Put actually two, x is equal to zero and y is equal to one in किसमें, वन में। तो हमारे पास क्या बन रहा है, one is equal to one by two log zero plus one plus three by four log zero square plus one minus one by two tan inverse zero plus c. तो बेसिकली देखिए वन बचेगा क्योंकि देखिए लॉग वन जीरो, फिर से log one zero, tan zero zero, है ना। तो जीरो प्लस सी यानी कि सी की वैल्यू कितनी आ रही है, वन के इक्वल आ रही है। देयरफॉर रिक्वायर्ड पर्टिकुलर सॉल्यूशन हमारा क्या बनने वाला है वो लिख लीजिएगा, one by two log x plus one plus three by four log x square plus one minus one by two tan inverse x and plus one. Clear? तो ये हो गया भैया हमारा फिफ्थ। चलिए सिक्स्थ करते हैं पार्ट क्या है। ओके चलिए शिफ्टिंग करते हैं, इसमें शिफ्टिंग करके क्या सिचुएशन बनती है फिर देखते हैं, कुछ एडजस्टमेंट हो सकती है तो ठीक है। ओके देखिए one minus y square one plus log x d x, इसको इधर रखा, two x y d y को दूसरी तरफ ले गए। ओके सो डी एक्स की तरफ तो डी एक्स को ही रखते हैं और एक्स को इधर ले आए, d x minus two y उधर ही है और यहाँ वन माइनस वाई स्क्वायर। अरे वाह, बन गई बात। देखिए इंटीग्रेटिंग बोथ साइड करते हैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड करते ही हमारे पास क्या सिचुएशन बनने लग रही है, one plus log x divided by x d x. ये देखिए नीचे का डेरिवेटिव माइनस का टू वाई और ये हम माइनस का टू वाई बन ही रहा है। सो integration किया तो ये क्या बन रहा है, देखिए इसका डेरिवेटिव भी हमारे पास है वन बाई एक्स, तो ये क्या आ जाएगा, इसकी तो एक पावर ज़्यादा और उसी से डिवाइड वाला जो फॉर्मूला है वो लग जाने वाला है और यहाँ लॉग का फॉर्मूला लग जाएगा। इसको हम ये लिख सकते हैं वन माइनस वाई है ना, हाँ, तो ये बन जाएगा log of one minus y square, ठीक है, प्लस सी। अब वैल्यूज़ रखें, x की वैल्यू वन रखनी है और y की zero, put x is equal to one and y is equal to zero in one, इसमें वन में रख दें तो ये क्या बन जाएगा, वन प्लस लॉग वन का whole square by two is equal to log of one minus zero का स्क्वायर प्लस, तो देखिए log one zero zero one plus one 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 का square one one by two और यहाँ log one zero plus c, तो सी की वैल्यू कितनी आ रही है, वन बाय टू के इक्वल आ रही है, right. So therefore required particular solution is, please वो पूरी फॉर्म लिख लेना, क्या बन जाएगा, one plus log x whole square divided by two and log of one minus y square plus c की वैल्यू वन बाय टू है ना। तो ये आ गया हमारे पास सिक्स पार्ट का आंसर। चलिए लास्ट पार्ट करते हैं फटाफट, क्या है, ई पहले तो शिफ्टिंग करते हैं, e raise to power x tan y d x is equal to, और इसको दूसरी तरफ शिफ्ट करें तो ई की पावर x को पॉजिटिव बना लेते हैं, टू को नेगेटिव बना लेते हैं और ये secant square y d y.
चलिए शिफ्टिंग करते हैं dx की तरफ, dx रखते हैं e की पावर x, ये नीचे ले आए e की पावर x minus two और c। अरे वाह, देखिए यहाँ पर भी I think इस तरह का क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं एक बार, है ना। सो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड करते हैं। इंटीग्रेटिंग बोथ साइड में अभी देखिए इंटीग्रेटिंग, नीचे का डेरिवेटिव देखिए, नीचे का डेरिवेटिव ऊपर बना हुआ है, आराम से हो जाने वाला है। यहाँ पर भी आप नोटिस करोगे कि नीचे का डेरिवेटिव ऊपर बना हुआ है, राइट। तो integration क्या हो गया, log of e raise to power x minus two log of tan y plus c। और अब हमें x और y की क्या वैल्यूज रखनी है वो देख लेते हैं। Put x is equal to y is equal to in one, है ना। तो क्या क्या रखना है, x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू पाई बाय फोर रखनी है। I think बिल्कुल सेम हम करके आए थे, है ना। तो चलिए देखिए, log of e raise to power zero minus two and log of tan pi by four plus c, है ना। तो ये क्या बन गया, log of e raise to power zero, तो क्या होता है इसका इफेक्ट कहाँ पड़ रहा है, चलिए e raise to power zero ये वन माइनस टू और log of tan inverse one, tan pi by four कितना होता है, वन ही होता है। तो ये भी देखिए, ये बेसिकली हमारे पास क्या बनेगा, माइनस वन, और हमें पॉजिटिव पे काम करना है तो वन, तो लॉग वन कितना होता है जीरो, फिर से जीरो प्लस सी, तो सी की वैल्यू यहाँ से कितनी आ रही है, जीरो ही आ रही है। तो देयरफॉर हमारे रिक्वायर्ड पर्टिकुलर सॉल्यूशन क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा log of e raise to power x minus two is equal to log of tan y, है ना। दोनों तरफ लॉग ख़त्म कर सकते हैं आप चाहे तो। अब e raise to power x minus two is equal to क्या आ गया, टेन वाई। क्लियर। सो ये था भैया हमारा नाइन्थ क्वेश्चन इस फोर्थ एक्सरसाइज का। होपफुली आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके, सो कंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चंस के साथ।